Hello everybody, my name is ashwanisharma. आप सभी को नव वर्ष की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। मैं प्रार्थना करता हूँ भगवान से कि जो भी लोग अपना तन मन धन झोंक कर मेहनत कर रहे हैं अपने लक्ष्य के लिए, उन सब की मेहनत इस नए साल में सफल हो। इसके ऊपर मैं एक और चीज़ चाहता हूँ कि आप लोगों के अंदर आए एक सुपर पावर जो आपके अंदर डेवलप होनी चाहिए, वो है कंसिस्टेंसी की। अगर आप लोगों के अंदर कंसिस्टी कंसिस्टेंसी नाम की चीज़ आ गई तो दुनिया का कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं है जो आप क्रैक ना कर पाओ। ये जो मेरा पूरा प्रोग्राम है, डेली गाइडेंस प्रोग्राम, इसका बेस ही यही है कि आपके अंदर कंसिस्टेंसी डेवलप हो। जब आप खुद से टास्क लेते हो, खुद से पढ़ने की कोशिश करते हो, एक दिन पढ़ते हो, दो दिन पढ़ते हो, तीसरे दिन नहीं पढ़ पाते हो, तो कंसिस्टेंसी ब्रेक हो जाती है। अगर वो कंसिस्टेंसी ब्रेक हुई है किसी अनअवॉइडेबल रीज़न की वजह से, किसी इमरजेंसी की वजह से, तब कोई दिक्कत नहीं होती, तब चल जाती है, क्योंकि उसमें आपके पास कोई और चारा भी नहीं है कंसिस्टेंसी ब्रेक करने का। लेकिन जब आप अपने मन के हार, मन से हार के आप कंसिस्टेंसी ब्रेक करते हो, अगर आप एक बार मन से हार गए तो मन आप, मन आपका और मजबूत होगा कंसिस्टेंसी को ब्रेक करने के लिए, पढ़ाई ना करने के लिए। तो अगर आप एक बार हारे तो बार-बार भी हारोगे। तो अपने आप को मजबूत करना होगा आपको। कोई अनअवॉइडेबल रीज़न है, बीमार हो गए, कहीं जाना पड़ गया, नहीं अवॉइड कर सकते, तब चल जाएंगी चीज़ें। लेकिन अपने स्टडी फेज़ में जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता, जो कि आपका बहुत जल्दी होगा अब सिलेक्शन, तब तक आपको मन से नहीं हारना है। मन को बोलना है कि तू मेरी सुन, मैं बताऊंगा जो तुझे करना है। मैं अभी तेरी नहीं सुनूंगा, बाद में मैं सुन लूँगा तेरी, लेकिन अभी तू मेरी सुनेगा जब तक मेरा सिलेक्शन नहीं हो जाता। और इसीलिए मैं आपके लिए डेली टास्क आपको देता हूँ, ताकि आपको ज़्यादा इधर-उधर सोचना ना पड़े। आपको बस ये जो मैं टास्क दूँ वो करने हैं। ये मैं टास्क देता ही हूँ इस हिसाब से कि अगर आप डेली बेसिस पे इन टास्क को करोगे, पहला आपको एक आदत लगेगी डेली पढ़ाई करने की, दूसरा आपको सोचना नहीं पड़ेगा कि क्या पढ़ना है, तीसरा ये मेरा एक्सपीरियंस होता है, ये मेरे एक्सपीरियंस की ट्रिक्स होती हैं, किस तरह से मैं चीज़ें पढ़ता था जो मेरे लिए लाभकारी हुई, जो मेरे लिए फ्रूटफुल हुई। मैंने बहुत तरह से पढ़ाई की, अलग-अलग टेक्निक बनाई, अलग-अलग स्ट्रेटजीज़ बनाई, इसलिए काफ़ी टाइम लगा मुझे एग्ज़ाम्स क्रैक करने के लिए। लेकिन आप उन सब एक्सपेरिमेंट्स को करोगे अपनी लाइफ में तो बहुत कम टाइम है उस हिसाब से।
तो मैं चाहता हूँ कि आप लोगों का टाइम एक्सपेरिमेंटेशन में वेस्ट ना होकर आपका सिलेक्शन पहले हो, ताकि आप सर्विसेज में, गवर्नमेंट सर्विसेज में आके, भारतीय सरकार में आके, किसी राज्य सेवा में आके आप वहाँ पर एक्सपीरियंस गेन करें। एग्ज़ाम क्रैक कैसे करना है इसकी एक्सपर्टीज़ लेके कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं है। आप इस चीज़ की एक्सपर्टीज़ लो कि इंजीनियरिंग आपने जो की है उसको फील्ड पे कैसे अप्लाई करना है गवर्नमेंट सर्विसेज में आके। तो मैं चाहता हूँ कि आप उसमें अपना टाइम इन्वेस्ट करो, ना कि इन चीज़ों के एक्सपेरिमेंटेशन में कि एग्ज़ाम क्रैक कैसे होता है। मैं आपको सिंपल फंडा बता देता हूँ, कंसिस्टेंट स्टडी से क्रैक हो जाएगा, बस थोड़ा सा आपको एक्सपर्ट एडवाइस की ज़रूरत पड़ेगी किस तरह से पढ़ना है, क्या पढ़ना है। आपके एग्ज़ाम बहुत पास आ चुके हैं, ESE का 18 फेब को है, GATE का भी है और SSC JE की भी डेट आ चुकी है 4, 5, 6 जून को। अगर अभी पढ़ना स्टार्ट कर दिया, नए साल से स्टार्ट कर दिया, पहले से भी पढ़ते आ रहे होंगे, तब भी एटलीस्ट SSC JE के लिए तो इतना टाइम है कि आप जीरो से स्टार्ट करोगे तब भी आप वहाँ से पहुँच जाओगे, वहाँ तक पहुँच जाओगे। ये जो चैम्पियंस हैं जिनको मैं टास्क देता हूँ, ये भी सिर्फ टास्क को फॉलो करोगे तो SSC JE का प्री तो कहीं नहीं गया, वो तो बहुत आराम से निकाल ही लोगे अगर आप आज से भी स्टार्ट कर रहे हो तो। तो बस सिंपल सा फंडा ये है, जो मैं आपको टास्क दे रहा हूँ उसको फॉलो करो, डेली के डेली इसको 100% टास्क को कंप्लीट करो, अपना 100% दो, 100% दोगे तो सब टास्क बहुत आराम से कंप्लीट हो जाएगा, ज़्यादा सोचना भी नहीं पड़ेगा क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। दो कैटेगरी है, लेजेंड्स और चैम्पियंस। चैम्पियंस जो जिन्होंने अभी तैयारी स्टार्ट की है, जिनको मैं सिर्फ बेसिक चैप्टर्स पढ़ने के लिए देता हूँ अभी के लिए। लेजेंड्स वो हैं जो पहले सिलेबस कर चुके हैं, एग्ज़ाम दे चुके हैं, उनको मैं ये चैम्पियंस वाले वर्क के साथ साथ दूसरे टास्क भी देता हूँ क्योंकि वो एक दिन में इतना काम कर सकते हैं। सिलेक्शन दोनों का ही हो जाएगा, कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। ये चैम्पियंस, बस ये लेजेंड्स जो हैं, लेजेंड्स ने ये वाला काम थोड़ा पहले कर लिया इसलिए वो लेजेंड्स हैं। चैम्पियंस भी जैसे ही ये वाला काम पूरा कर लेंगे वो लेजेंड्स ही बन जाएंगे। तो इसमें ये सोचने की बात नहीं है कि इनका सिलेक्शन होगा कि इनका सिलेक्शन होगा, दोनों का ही सिलेक्शन हो जाएगा अगर कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंसी रखोगे पढ़ाई के अंदर। तो आपका जो आज का टास्क है आप लोगों के लिए, चैम्पियंस के लिए, आप जसपाल सर के नोट्स को फॉलो कर सकते हो या अपने नोट्स भी रिफ़र कर सकते हो। जसपाल सर के नोट्स में से सॉइल मैकेनिक्स में से आज आपको one of the important, most important chapter पढ़ना है, शेयर स्ट्रेंथ ऑफ सॉइल। उसमें बेसिक्स होंगे, मोड्स थ्योरी होगी, कॉलम्स, कूलम्स थ्योरी होगी, S is equal to C plus sigma N tan phi.
शेयर जो आपके पास नॉर्मल स्ट्रेस है इसके बारे में आप पहले पढ़ चुके हो। यहाँ पे जो फाई होता है इसके बारे में आप बेसिक्स में पढ़ोगे, और यहाँ पर जो सी है उसके बारे में भी आप बेसिक्स में पढ़ोगे। मोर्स थ्योरी के बारे में आप ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रेसेस जो मैंने आपको सोम में पढ़ने के लिए दिया था वो आप पढ़ चुके होंगे, वो आप पढ़ चुके होंगे, तो वहाँ से आपको हेल्प मिल जाएगी। कॉलम थ्योरी ये है, ये भी आपको समझ में आ जाएगी। सिर्फ ये तीन टॉपिक देखने हैं। इन दोनों टॉपिक को देख के आपको ऐसा लगेगा कि काफ़ी सारे पेजेस हैं इसके अंदर, लेकिन ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रेसेस अगर आपने पढ़ रखा है तो ये सिर्फ एक पढ़ने मात्र के लिए चीज़ें रह जाएंगी। अगर आपने ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रेसेस कर रखा है तो ये आपके लिए आधे घंटे का भी खेल नहीं होगा। तो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रेसेस एक बार देख लेना और उसके बाद आपको ये तीन चीज़ कर लेनी है। ज़्यादा क्वेश्चंस वगैरह नहीं होंगे इसके अंदर, बस आप इतना भी कर लोगे तो इनफ होगा आज के लिए बस। लेकिन इसको अच्छे से करना है। अगर ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्ट्रेसेस नहीं पढ़ा होगा तो एक बार उसको देख लेना, अगर पढ़ रखा है तो एक बार रिवाइज़ कर लेना, क्योंकि उससे ही रिलेट करके चीज़ें होंगी। तो ये वर्क है चैम्पियंस, चैम्पियंस का। लेजेंड्स का वर्क क्या है, चैम्पियंस वाला वर्क करना है, साथ में ENVIRONMENT और ट्रांसपोर्ट का आपको टेक्निकल बूम करना है। अब कौन कौन सा टेक्निकल बूम करेगा ये मैं पहले भी बता चुका हूँ कि अगर आप जेई की या फिर SSC JE की तैयारी कर रहे हो तो आप YCT AE और SSC JE PYQ करोगे। SSC JE PYQ IS master के ही करेंगे। अगर आप AE की प्रिपरेशन कर रहे हो, जैसे UPPSC AE हो गया, तो आप YCT AE करोगे, साथ में ESC के PYQ करोगे। अगर आप ESC की तैयारी कर रहे हो तो ESC के PYQ सबसे पहले करोगे और YCT AE भी कर सकते हो। GATE के कुछ पार्शियल क्वेश्चन भी कर सकते हो, एक एक नंबर वाले, या फिर जो छोटे न्यूमेरिकल्स होते हैं। और अगर आप GATE की प्रिपरेशन कर रहे हो तो GATE के बहुत क्वेश्चन हैं, तो GATE के ही क्वेश्चन करो, प्लस ESC के भी कुछ क्वेश्चन कर सकते हो। तो ये आपका तरीका रहेगा। अब जैसे मैंने आपको बोला टेक्निकल बूम आपको करना है, तो आप YCT AE, जैसे मान लो आप SSC JE की प्रिपरेशन कर रहे हो तो SSC JE उठाया आपने PYQ, उसमें आपने ENVIRONMENT खोला, ENVIRONMENT में एक से लेके बारह चैप्टर हैं, तो पहले चैप्टर के दस क्वेश्चन किए, दूसरे चैप्टर के दस क्वेश्चन किए, तीसरे चैप्टर के दस क्वेश्चन किए, ऐसे बारह के बारह चैप्टर के दस क्वेश्चन किए। लेजेंड्स जो होते हैं वो बहुत बार चीज़ों को पढ़ चुके हैं तो बोरियत आ जाती है पढ़ने में। आप क्या करते हो, आप पहला चैप्टर उठाया, आपने उसके सौ क्वेश्चन कर दिए, कोई फ़ायदा नहीं है उसे करके। सौ चैप्टर करोगे सिर्फ एक चैप्टर कर पाए, नहीं, इससे काम नहीं बनेगा। आपको एक दिन में दो सब्जेक्ट ख़त्म करने हैं, कैसे होंगे? पहले चैप्टर पे आए सिर्फ दस क्वेश्चन किए, दूसरे चैप्टर में आए दस क्वेश्चन। जैसे ही आप दस क्वेश्चन करोगे आपका आगे क्वेश्चन करने का मन करेगा, एक क्रिस्प बना रहेगा, एक इंटरेस्ट बना रहेगा। दस क्वेश्चन होते ही आप सेकंड चैप्टर पे स्किप करोगे, स्विच करोगे। उससे क्या होगा कि बोरियत जो आने वाली थी वो आपने आने नहीं दी, आपने सेकंड चैप्टर पे स्विच किया, वहाँ पे कुछ नई चीज़ें मिलेंगी। फिर अगला third chapter, fourth chapter, fifth chapter, ऐसे आप सभी चैप्टर्स को रिवाइज़ करोगे, रिवाइज़ कर सकते हो क्वेश्चंस के ज़रिए। साथ में ये जो माइनर चैप्टर्स होते हैं लास्ट में जो आपने कभी नहीं पढ़े हैं, उनको भी पढ़ने का आपको मौका मिलता है इन क्वेश्चंस के ज़रिए। साथ में आप इनके सॉल्यूशंस भी देखते हो, इनसे आपको फॉर्मूले भी रिवाइज़ होते हैं, कॉन्सेप्ट भी रिवाइज़ होते हैं, सब चीज़ें एक पूरा पैकेज है ये आपके लिए। तो टेक्निकल बूम आज आप ENVIRONMENT और ट्रांसपोर्ट का करोगे। अगर आप SSC JE की प्रिपरेशन कर रहे हो तो Reasoning में आप coding, decoding plus sitting arrangement और डायरेक्शन, इन तीन टॉपिक्स के क्वेश्चन करोगे। अब तक मैं सिर्फ एक एक टॉपिक दे रहा था आपको, लेकिन वो सब एक बार टॉपिक ख़त्म हो चुके हैं, इसलिए अब आपको दो दो तीन तीन टॉपिक्स दूंगा एक साथ। साथ में Aptitude में आप मिक्सचर वाले क्वेश्चन करोगे, साथ में ज्योमेट्रिक प्रॉब्लम भी करोगे। तो ये आपका आज का टास्क रहेगा जो कि आपको कंप्लीट करना है। अब अगर आज तक आपके टास्क कुछ छूटे भी हैं तब उनको बिल्कुल छोड़ दो। टास्क 22 को अपना फर्स्ट टास्क समझो। सेकेंड जनवरी से ये चीज़ स्टार्ट करो और अब कोई भी टास्क छूटना नहीं चाहिए। मैंने आपको पिछले तीन टास्क आपको दिए थे एक साथ करने के लिए, वो आपने कंप्लीट किए होंगे। तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि आपने कितना काम किया। फर्स्ट जनवरी को आपने कितनी पढ़ाई की, इकतीस दिसंबर को कितनी पढ़ाई की, वो सब आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताओगे। So once again happy new year to you all. और आपके अंदर ये सुपर पावर आके ही रहेगी, मैं लाकर ही रहूँगा कंसिस्टेंट स्टडी की। और ये जैसे ही आपके अंदर आई, आपके हर एक एग्ज़ाम निकल जाएंगे। So that's all for this video, thank you.